जी हाँ, तो ये है राकेश मिश्रा का जबरदस्त तरीके का रंगदारी सॉन्ग। ऐसा रंगदारी सॉन्ग तो bhojpuri इंडस्ट्री के तमाम बड़े दिग्गज और छोटे कलाकार भी गा रहे हैं, लेकिन इस गाने में बहुत कुछ अलग है। इसी वजह से इस गाने का मैं रिव्यू करने के लिए आया हूं। राकेश मिश्रा का आवाज में यह गाना बहुत ही लाजवाब है, इसमें कोई दो राय नहीं है कि राकेश मिश्रा बहुत ही जबरदस्त तरीके का गाना गाते हैं। लेकिन राकेश मिश्रा इससे पहले भी रंगदारी सॉन्ग गाए हैं, लेकिन इस गाने का जो टाइटल है रंगदारों का भतार, वाकई में इस गाने से साबित कर दिए है कि राकेश मिश्रा रंगदारों का मतलब जो सिंगिंग कर रहे हैं उन तमामों लोगों का वाकई में है, क्योंकि जिस तरीके से इस गाने का लाइन है बेहतरीन है, जिस तरीके का इस गाने में म्यूजिक दिया गया है भैया मेरे कहना ही नहीं है। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि अगर आप लोग पवन सिंह के फैन हैं, खेसारी लाल के फैन हैं या फिर bhojpuri फिल्म देखना पसंद करते हैं, तो वो अब इस गाना को अगर एक बार देख लीजिएगा तो उम्मीदन वो सारे फिल्में फेल कर जाएगी, क्योंकि इस गाने में साढ़े तीन मिनट का ये गाना है, साढ़े तीन मिनट के गाना में तीन घंटे का फिल्म दर्शा दिया गया है। क्योंकि ये कारनामा सिर्फ और सिर्फ मनी मेराज किया करते थे, लेकिन आज के डेट में राकेश मिश्रा जिस तरीके से इस गाने को निभाए हैं और इस गाने में बेहतरीन तरीके का एक्टिंग किए हैं, वाकई में लाजवाब है। क्योंकि एल्बम में ज्यादातर डांस होता है, नाच गाना होता है और चटर पटर होता है, लेकिन इस गाने में जिस तरीके से कॉन्सेप्ट दिखाया गया है, कहानी दर्शाई गई है और राकेश मिश्रा का एक्टिंग दिखाई गई है, वाकई में लाजवाब है। लगता है कि साढ़े तीन मिनट का गाना नहीं बल्कि साढ़े तीन घंटे का फिल्म देख रहा हूं। मतलब साफ है कि राकेश मिश्रा अब कुछ नया करने वाले हैं, क्योंकि जिस तरीके से ये गाना लेकर के आए हैं वाकई में बेहतरीन है। रही बात इस गाने की जो पिक्चर क्वालिटी है फोर के में रिकॉर्ड की गई है, लेकिन उसके साथ साथ मात्र 5000 सब्सक्राइबर्स वाले चैनल पे ये गाना अपलोड की गई है। इससे बड़ी बात और कोई नहीं हो सकता। इसके बावजूद भी इस गाने में बेहतरीन तरीके का व्यूज गया है। व्यूज जाने का मेन मकसद पता है क्या? राकेश मिश्रा और साथ में जिस तरीके का इस गाने को लिखा गया है, गाने का म्यूजिक दिया गया है, गाने में पिक्चर क्वालिटी दी गई है, गाने में फिल्म दिखाई गई है, वाकई में इस वजह से इस गाने में व्यूज जा रहा है। नहीं तो मैं बता रहा हूं, गाना तो बड़े बड़े दिग्गज गाते हैं, लेकिन इस तरीके का रंगदारी सॉन्ग नहीं गा पाते हैं। जो इस गाने में फिएट है मनीषा यादव, बेहतरीन अदाकारा तो मैं नहीं बोल सकता हूं, क्योंकि पूरी तरीके से डोल मटोल टाइप की, एकदम से नाटी टाइप की औरत है और राकेश मिश्रा के साथ एज ए लीड रोल काम कर रही है। तो जाहिर सी बात है, इतने बड़े दिग्गज राकेश मिश्रा के साथ अगर कोई भी अननोन पर्सन गाना गाएगा, डांस करेगा, तो जाहिर सी बात है राकेश मिश्रा उसको अपने तरीके से ढाल ही देते हैं। बस वही है इस गाने में मनीषा यादव, मतलब एक देखा जाए तो एक फिएट के तौर पे भरपाई करने के लिए इस गाने में आई है, क्योंकि जिस तरीके से ये डांस कर रही है, डांस वाकई में उनका उतना बेहतरीन नहीं है फेस एक्सप्रेशंस बढ़िया नहीं है। और रही बात एक्टिंग, क्योंकि इस गाने में जो एक्टिंग दिखाई गई है वही आकर्षण का केंद्र है, तो जाहिर सी बात है इस गाने में भी ए, ए, मनीषा यादव को एक्टिंग दिखाना चाहिए था। इसके सिवा और मैं कुछ नहीं कहना चाहता हूं, लेकिन हां, अगर आप लोग रंगदारी सॉन्ग के भूखे हैं, पसंद करते हैं, एक बार जरूर यूट्यूब पे सर्च कीजिएगा रंगदारों का भतार। वाकई में बेहतरीन गाना है, लाजवाब गाना है, एक बार आप लोग जरूर सुनिएगा, दिल खुश हो जाएगा। I think आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। रत्ती भर भी वीडियो पसंद आई होगी, वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दीजिएगा। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दे हमें इजाजत। जय हिंद।